वेल, तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं कि इस हफ्ते हमें मंडे नाइट रॉ की व्यूवरशिप कितनी देखने को मिली और SummerSlam 2023 को लेकर काफ़ी बड़ी अनाउंसमेंट देखने को मिल चुकी है। एंड ऑल्सो डिस्कस करने वाले हैं Alexa Bliss के ब्रेक के बारे में और मेंस Elimination Chamber MATCH के अंदर कौन सबसे ज़्यादा फेवरेट है यूएस टाइटल को जीतने के लिए, इस बारे में भी बात करने वाले हैं। एंड ऑल्सो सस्ता DEAN Ambrose हमें देखने को मिले हैं एनएक्सटी के अंदर, तो इस बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी कुछ इंटरेस्टिंग अपडेट होगी इस वीडियो के अंदर, तो भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है। सो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं एंड टॉपिक की शुरुआत करते हैं सबसे सैड न्यूज़ की तरफ से। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि JERRY Lawler को लेकर अपडेट हमें यहाँ पर यह देखने को मिली है कि JERRY Lawler को हॉस्पिटलाइज कर दिया गया है, क्योंकि इनको लेकर अपडेट हमें यहाँ पर यह देखने को मिल रही है कि इनको स्ट्रोक आया था, यानी कि लकवा, तो इसकी वजह से यहाँ पर हॉस्पिटलाइज कर दिया गया है JERRY Lawler को। ये कुछ यहाँ पर अपडेट देखने को मिल रही है। तो होप करते हैं कि भाई जल्दी ठीक होते हुए दिखाई दे जाए, जल्दी हमें एकदम सही से वापस आते हुए दिखाई दे जाए। Let's see वैसे क्या कुछ देखने को मिलता है। गेट वेल सुन जरूर कर देना। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है मंडे नाइट रॉ के व्यूवरशिप को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि इस हफ्ते का जो हमें मंडे नाइट रॉ का व्यूवरशिप देखने को मिला है वो 1.866 मिलियन देखने को मिला है। यस, आपने सही सुना, 1.866 मिलियन देखने को मिला है। और इसके पिछले हफ्ते जो हमें व्यूवरशिप देखने को मिली थी वो 2.114 मिलियन देखने को मिली थी, लेकिन इस हफ्ते व्यूवरशिप घटकर 1.866 मिलियन देखने को मिली है। भाई मुझे लगा था कि 2 मिलियन से नीचे अब नहीं जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पर वही थिंग देखने को मिला। होप करते कम से कम 1.8 1.9 तो मेंटेन रहे तो काफ़ी बढ़िया रहे, लेकिन यहाँ पर जो व्यूवरशिप है वो धीरे पे धीरे कम होते हुए दिखाई दे रही है। होप करें कि बढ़े। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है Alexa Bliss को लेकर। तो Alexa Bliss को लेकर अपडेट हमें यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है कि Elimination Chamber तक WWE से उनको टाइम ऑफ दिया गया है, यानी कि हमें Alexa Bliss करंटली किसी भी स्टोरी लाइन के अंदर नहीं देखने को मिलेंगी। वो अभी फिलहाल अपने एक ब्रेक पे हैं और ब्रेक से उनका हमें रिटर्न देखने को मिलेगा Elimination Chamber pay per view के बाद। तो ये कुछ यहाँ पर Alexa Bliss को लेकर अपडेट देखने को मिल रहा है। सो होप करते हैं कि काफ़ी अच्छे से अपने इस वेकेशंस को एंजॉय करे Alexa Bliss. अगले अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि WWE के बैटिंग ऑड्स को लेकर, जो कि हमें सेथ रॉलिंस का मैच देखने को मिलेगा। ऑब्वियसली हमें सेथ रॉलिंस, डेमियन प्रीस्ट और जो यूएस टाइटल है वो डिफेंड करते हुए दिखाई देंगे ऑस्टिन थियरी, और वो भी किसके Elimination Chamber MATCH के अंदर। सो ऐसे में तो थियरी को भाई अपनी टाइटल डिफेंड कर पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। लेकिन बैटिंग ऑड्स की बात करें तो बैटिंग ऑड्स में यहाँ पर हमें सेथ रॉलिंस और ऑस्टिन थियरी एक साथ एक ही मतलब एक ही जैसे फेवरेट देखने को मिल रहे हैं, यानी कि इन दोनों सुपरस्टार्स में से कोई भी हमें जीतते हुए दिखाई दे सकता है, ऐसा कुछ यहाँ पर बैटिंग ऑड्स देखने को मिल रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख ही सकते हो। मतलब सेथ रॉलिंस तो फेवरेट है भाई, खतरनाक, मतलब ऑस्टिन थियरी फेवरेट तो है ही है ही, लेकिन सेथ रॉलिंस भी फेवरेट है उनके ही बराबर में। Let's see भाई क्या हमें टाइटल चेंज देखने को मिलता है, वो भी कहाँ पर, Elimination CHAMBER MATCH के अंदर, तो ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है SummerSlam 2023 के ऑफिशियल अनाउंसमेंट को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि SummerSlam को लेकर अपडेट हमें यहाँ पर यह देखने को मिली है कि 5 अगस्त 2023 को SummerSlam देखने को मिलेगा। ये ऑफिशियली कंफर्म होते हुए दिखाई दे चुका है। जैसा कि मैंने पिछले महीने कहा था आपको एक अपडेट वीडियो के अंदर कि नेक्स्ट मंथ हमें WWE अनाउंस करते हुए दिखाई देगी SummerSlam को, तो आपके सामने यहाँ पर रिजल्ट है। SummerSlam ऑफिशियली अब कंफर्म हो चुका है, 5 अगस्त को देखने को मिलेगा फोर्ड फील्ड एरिना में, जो कि ऑब्वियसली देखना इंटरेस्टिंग रहेगा SummerSlam 2023। और होप करते हैं कि काफ़ी बढ़िया SummerSlam देखने को मिले पिछले साल जैसा। Let's see क्या होता है। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एक रिटर्न को लेकर, और ये रिटर्न पॉसिबली हमें काफ़ी इंटरेस्टिंग देखने को मिल सकता है और बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा। और ये रिटर्न होगा बॉबी रूड का। यस, आपने सही पहचाना, बॉबी रूड हमें रिटर्न करते हुए दिखाई दे सकते हैं बहुत ही जल्द WWE के अंदर। इनको लेकर ऐसा कुछ यहाँ पर अपडेट देखने को मिल रहा है। अब ये हमें कब तक रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे ये कंफर्म नहीं है, लेकिन बॉबी रूड हमें काफ़ी सरप्राइज तरीके से रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे। वैसे इनका नाम तो रॉबर्ट रूड है, मतलब बॉबी रूड पहले था, तो देखते हैं वैसे कौन से नेम में हमें यहाँ पर इनका रिटर्न देखने को मिलता है, रॉबर्ट रूड या फिर बॉबी रूड, let's see. लेकिन हमें रिटर्न इनका बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा WWE के अंदर। अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन मेरा भाई, मेरा एक तरीके से मैंने मन कहा तो मैं बता रहा हूँ आप लोग को। तो मैंने आज NXT देखा, NXT के अंदर हमें एक बंदा देखने को मिला। इस बंदे का लुक सेम भाई DEAN Ambrose जैसा दिख रहा है, मतलब थोड़ा बहुत ये बंदा DEAN Ambrose जैसा दिख भी रहा है, जैसा कि आप फोटो में देख सकते हो। वैसे मैं यहाँ पर इस बंदे को पहचान नहीं रहा क्योंकि मैंने NXT बहुत दिनों बाद देखी है, तो आप लोग अगर जानते हो तो भाई कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। बाकी आप लोग को भी लग रहा है कि नहीं लग रहा है सेम, मतलब DEAN Ambrose जैसा। और मैंने Twitter पे खोल के देखा, जहाँ पर Twitter पे मुझे ये फोटो मिला, उस फोटो के एक नीचे कमेंट्स भी बहुत सारे यही थे कि ये तो सस्ता DEAN Ambrose है, सस्ता DEAN Ambrose मिल गया, मतलब ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा था। तो आप लोगों का क्या कहना है भाई, मतलब ये बंदा DEAN Ambrose जैसा दिखता भी है या फिर नहीं दिखता है? और डेफिनेटली दिखता तो है थोड़ा बहुत। और आपका नाम बता देना भाई इसका क्या है क्या नहीं है। और ओवरऑल अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है। सो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।